AshokGehlot को चुनाव प्रचार के लिए बाड़मेर जाना था। उनकी इस यात्रा के लिए दो गाड़ियां बुक की गई, गहलोत के नाम से, और उत्तरलाई एयरपोर्ट पर इन गाड़ियों को दाखिल करने के लिए इजाजत की स्वीकृति भी प्राप्त की गई। आखिरकार गहलोत बाड़मेर नहीं गए और इन गाड़ियों का उपयोग RavindraSinghBhati ने किया। इससे इन चर्चाओं ने जोर पकड़ा कि AshokGehlot उन्हें सपोर्ट कर रहे थे और Congress के आधिकारिक प्रत्याशी उम्मेदाराम बेनीवाल को हराने की कोशिश कर रहे थे। अब अपने पक्ष में AshokGehlot कह रहे हैं कि गाड़ियां जैन ट्रेवल से किराए पर ली गई थी, लेकिन जब उनके बेटे वैभव की सनलाइट ट्रेवल्स नाम की अपनी ही कंपनी है तो कारें किसी और कंपनी से किराए पर क्यों ली जानी चाहिए। अब जानकार लोगों का कहना है कि जो गाड़ियां इस्तेमाल की जा रही थी वो टैक्सी नहीं प्राइवेट गाड़ियां थी। ये कारें मेवाराम जैन के करीबी लोगों की थी। मेवाराम जैन को पार्टी से निकाल दिया गया था, लेकिन वो अभी भी गहलोत के काफी करीबी हैं और गहलोत उन्हें पार्टी में वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं। AshokGehlot और मेवाराम जैन के एक और करीबी व्यक्ति हैं, वो हैं वीपी सिंह राठौड़, जो कि Congress के आदमी हैं, लेकिन उनका फेसबुक पेज RavindraSinghBhati के प्रचार से भरा हुआ है। आमीन खान की भी यही कहानी थी, जिन्हें भी पार्टी विरोधी गतिविधियों के लिए पार्टी से निलंबित कर दिया। इस पूरी टीम की वफादारी AshokGehlot के साथ है। वहीं गहलोत के पूर्व ओएसडी सोशल मीडिया पर ट्रेंड कर रहे हैं, क्योंकि वो गहलोत को Congress पार्टी से निकालने की मांग कर रहे हैं। अब इस मामले ने गंभीर रूप ले लिया है और गहलोत अपना बचाव नहीं कर पा रहे हैं। गहलोत कैंप रक्षात्मक कार्रवाई में जुटे हैं, वहीं पार्टी का गहलोत विरोधी कैंप आक्रामक रूप से उन्हें निशाना बना रहा है। ऐसी ही तमाम और खबरों के लिए देखते रहे the nagari news में शेख जोया।